प्रेस कॉंफरेंस हम तब रखते हैं जब हमें समाज को किसी चीज का मेसेज देना होता है तो आज की भी प्रेस कॉंफरेंस जो है यह किसी important मुद्धे पर है जब भी हम औरतों के subject पर बात करते हैं औरतों के इज़त करना या domestic violence का subject हो या फिर किसी ने woman modesty की हो तो मैं अपना ये करतवे समझती हूं जब भी समाज में अच्छी बुरी चीजे हूं उसके पर अवाज उठाने की आप लोगों ने पिछले दिनों में देखा होगा कि मैंने लड़की उर्फी जावेद के खिलाफ complaint फाइल की थी आज का मुद्धा फिर से उर्फी जावेद है बट प्रॉब्लम ये है कि वो ना समझ लड़की उन्हें आज तक जितनी गलतियां की उसने लोगों को किस तरह प्रोवोक किया आज मैंने एक complaint फाइल की है जो complaint कल हमारे मुंबई पुलिस कमिशनर को फाइल की गई है इस complaint is basically on फैजान अंसारी फैजान अंसारी नाम का बॉलिवुट से एक बंदा जो किसी एक टीवी शो में आने वाले हैं तो इनोंने एक केक बनाया केक के उपर अंडगामिंस लगाई और उर्फी जावेद का फोटो रखके वो अंडगामिंस को इनोंने सिजर से कट किया मै तो इस तरह की गल्थी दूसरे और लोग करेंगे करते हैं एक आण सब्सक्राइब करेंगे शुदर आख कराई दर आण कि अ यह कम्प्लेट फाइल करने का रीजन यहाँ एज़िख है पहले उस लड़की ने की, अब अदर कपड़े पहन के, और जाती को बदनाम किया, हिंदुस्तान के बोलते हैं न, पेटन को, अगर मैं बोलू सभचा तो लोगों को बड़ा ऐसे लगता है कि मैं सभचा आपर भाशन दे रही हूँ, हिंदुस्तान के पेटन को, डिग्रेट बोलते हैं नीचे गिरा दिया बहुत नीचे गिरा दिया पहले उसने अपने बॉड़ी को एक ब्लाक बोर्ड की तरह स्केच बोर्ड की तरह उसके पर स्केचेश बनाए जो वो चाहती थी जिस तरीकी से वो करना चाहती थी उसने विमन बॉड़ी को एक्सपोस किया दिखाई और उसी तरह अब फैजान अंसारी ने किया है इसी के खिलाफ मैंने कंप्लेइन रेस करते हुए फैजान अंसारी के खिलाफ वुमिन मॉडिस्टी करने की वज़ा मुंबई पुलिस कमिशनर के अलावा डारेक्टर जनरल अफ महाराश्चा और गवर तो हम पूरे समाज में गलत मैसेज का अवेरनेस फिलाएंगे कि इस तरी चीज़े आप कीचिए इन चीज़ों को बैंड करने के लिए ऐसे एफाइर्स बनना ऐसी कंप्लेंस होना बहुत सुरूरिया है लिए लिए आज हम कंसर्ण प्लिस्टेशन को लिटर इशू करेंगे तो मेरा कंसर्ण प्लिस्टेशन बानरा प्लिस्टेशन है तो अबिसली फैजान अंसारी के खिलाफ अगेन एक सोशल मीडिया इंफ्लूेंसर बनके दूसरे सोशल मीडिया जो भी फेस है उसे बदनाम करना उन दोनों का परसनल होता तो मैं बिलकुल बिलकुल भी इन्वल् कि रखा है आप अपनी पब्लिसिटी हासल करने के लिए कुछ भी चीप ट्रिक्स इस्तिमाल कर सकते हैं इसके उपर सविधान को आच्छन लेना चाहिए यह मेरी मांग है जैसे कि आपको पता है इसमें कौन सी कौन सी धारा लग सकती है देखिए सबसे पहली बात मैं एक ही साफ करना मेरा शौक है इसमें सबसे पहले जो मैंने फाइल किया है वह मैं क्लेम करते हैं इस चीज़ पर कि वुमिन मॉडस्टी किसी औरत को गलत तरीके से पोट्रे करना या उसकी बॉड़ी के पास को एक्सपोस करना या फिर उसको इंटेंडली सेक्शुल आक्ट के ल अंदाच रियली आ एक्ष्पेक्ट बाइ मॉंबई पुलिस तो डू अन्नेसेसरी अच्छी आप इसके अलावा क्या चाहते हैं फैजानम इंसादी के पर कव तक यह होज़े हैं अरेस्ट की कोई मान करेंगी आप सर देखिए ऐसा है मैंने मेरा काम किया है बाकी काम पुली अरेस्ट की जो पुलिस आफिसस खुद फाइल करता है जो उनकी इंवेस्टिकेशन कहती है तो यह फैसान ने क्यों किया क्या मोटिफ था इसके पीछे कौनसी कॉंसी है क्या कॉंट्रवर्शल स्टोरी है क्यों किया गया यह क्यों हिंदुस्तान में इतनी चीप ट्रिक्स पाने के लिए और फेमस होने के लिए इन चीजों का जवाब जो है मुंबई पुलिस को हासल करना चाहिए ताकि वो समाज को इसका मेसेज दे पाए कि वाट इसे मोटिफ पे हाइड है जी उसका आभी तक कोई बिल्में नहीं है देखिए उर्फी जावद पर हमने जो मुम जे गाली दी थी उसके किलाफ में डिफरमेशन का केस और बेटरा बैंडरा मेटर पॉलिटन कोर्ट में मैंने फाइल कर चुकी हूं बिच इस अगेंस टूक सियार दो करो रोपे का मैंने माननी का दवा उस पंदी पे किया है उर्फी का और मेरा सब्जेक्ट इस कंप्लीट किया उसे लगता है जिन्दगी से वाज है कल जिन्दगी नहीं है कल जिन्दगी का कुछ नहीं होना है आज के बात कल आना है ऐसा कुछ नहीं है जो आज ही खत्म हो जाना है और फैजान जो कर रहा है मुझे पता नहीं है लोग अपनी फैमिली को जवाब कैसे देते हैं चा करने वालों को मैं एक बहुत साल पुराना एक वाक्या मुझे ध्यान में आगए जिस एक लड़के की पूरी बॉड़ी पे जो है टाटूस थे उसकी जनाजे को है ना कब्रसान के अंदर लेके जाया नहीं मतलब परमीशन नहीं दी जा रही थी क्यों कि उसके पूरी इसलाम की खिलाफ अलुमिलिटी कुछ कहते हैं उसे फॉलो करता था वैसे हुआ एक्ट करता था तो उसकी मैयत दफनाने में बहुत प्रॉब्लम होई है भाई ये जिन्दगी यहीं पर खतम हुनी है मरके अला को मुझ दिखाना है ठीक है तो मेरा मेसेज सिर्व आज की आलिम की बात करते हैं तो आस पास और एक पर धियान रखना यह हमारा फर्स बनता है झालिम की बात्ता है झाल झाल